हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम साइमन कमीशन जो 1927 में आया था उसके बारे में देखेंगे। तो शुरू करते हैं। साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया था? तो यहाँ पर 1928 में, क्योंकि ये पूछ रहा है भारत किस वर्ष आया था, ये नहीं पूछ रहा है कि प्रस्ताव कब पारित हुआ था। प्रस्ताव जो है 1927 में पारित हुआ था और भारत आने में लगभग एक साल के समय बीत गया आने में, तो ये 28 हो गया। आगे देखते हैं, 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट एक्ट के 10 वर्ष पर इसकी समीक्षा हेतु एक संवैधानिक आयोग के गठन का प्रावधान था। आयोग ने यह देखना देखना था कि आयोग को यह देखना था कि यह अधिनियम व्यवहार में कहाँ तक सफल रहा और उत्तरदायी शासन की दिशा में कहाँ तक प्रगति करने की स्थिति में है। किंतु ब्रिटेन की कंजर्वेटिव सरकार ने इसकी समीक्षा हेतु दो वर्ष पूर्व ही नवंबर 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति कर दी। जॉन साइमन की अध्यक्षता में गठित इस आयोग के कुल सदस्य जो थे वो सात थे। चूँकि सभी सदस्य जो थे अंग्रेज थे तथा कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, इसलिए भारतीयों ने श्वेत कमीशन कहकर इसका बहिष्कार एवं विरोध किया। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को ये बम्बई पहुंचा था, इसलिए यहाँ पर जो प्रश्न है 1928 यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला है, साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? क्योंकि यहाँ पर कोई भी कमीशन में कोई भी सदस्य जो था वो भारतीय नहीं था। अगला, साइमन आयोग नियुक्त किया था, तो यहाँ पर हो जाएगा फिर 1927। 1928 में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया था? तो ये प्रशासनिक प्रशासनिक सुधारों पर विचार करने के लिए, ए ऑप्शन सही है। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया? क्योंकि इसमें जो था कोई भी सदस्य भारतीय नहीं था। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से साइमन कमीशन का कौन सा सदस्य उदारवादी दल का था? तो यहाँ पर जो है सर जॉन साइमन जो थे उदारवादी दल से संबंधित थे। साइमन कमीशन के अध्यक्ष सर जॉन साइमन उदारवादी दल लिबरल पार्टी के सदस्य थे, जबकि भारत की स्वतंत्रता 1947 के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली इस कमीशन के श्रमिक दल यानी लेबर पार्टी के सदस्य के रूप में शामिल थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? तो लॉर्ड इरविन जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। लॉर्ड इरविन के सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था। उल्लेखनीय है कि साइमन कमीशन वर्ष 1928 में भारत पहुंचा था और इसके कोई सदस्य भारतीय न होने के विरुद्ध में भारत में व्यापक विरोध प्रदर्शन हुए थे। अगला देखते हैं, ए और आर दिया है और देखना उसकी व्याख्या सही है या नहीं। कांग्रेस ने साइमन कम आयोग का बहिष्कार किया क्योंकि साइमन आयोग में एक भी सदस्य नहीं था, तो दोनों ही सही है और इसकी व्याख्या भी सही है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला को देखते हैं, यहाँ पर कूट दिए हैं और उसका सही बताना है कि कौन कौन से सही हैं। तो यहाँ पर इसकी नियुक्ति 1919 एक्ट के क्रियान्वयन की पूछताछ के लिए की गई थी। इसके सर अध्यक्ष सर जॉन साइमन थे, ये भी सही है। इसने संघीय प्रकार की सरकारों के लिए संस्तुति की, की थी। भारतीय नेताओं ने इसका विरोध किया था। तो यहाँ पर जो है सभी जो है डी ऑप्शन सभी सही हैं। व्याख्या देखते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधान के अनुसार अधिनियम के पारित होने के 10 वर्ष पर एक वैधानिक कमीशन की नियुक्ति की जानी थी, जिसे 1919 के अधिनियम के कार्य संचालन की जांच पड़ताल करनी थी और आवश्यक होने पर भावी सुधारों को प्रस्तावित करना था। इसी उद्देश्य से नवंबर 1927 में साइमन कमीशन का गठन किया गया था। साइमन कमीशन में ब्रिटिश संसद साइमन आयोग का प्रस्ताव था कि केंद्रीय विधानमंडल को पुनर्गठित किया जाए, इनमें एक इकाई की भावना को छोड़कर संघीय भावना हो और इसके सदस्य परोक्ष परोक्ष पद्धति से प्रांतीय विधानमंडलों द्वारा चुने जाएं। तीन फरवरी 1928 को जिस दिन साइमन कमीशन मुंबई पहुंचा, उस दिन देशव्यापी हड़ताल आयोजित की गई। कमीशन जहां जहां भी गया वहां पूर्ण हड़ताल रखी गई तथा साइमन वापस जाओ के नारे जुलूस लगाए, जुलूस निकाले गए थे। अगला क्वेश्चन है, साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर जो है पहला कथन सही होगा। इस इसने प्रांतों में द्वैत शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की थी। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। हाँ, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। व्याख्या देखते हैं यहाँ पर साइमन कमीशन ने प्रांतीय क्षेत्र में द्वैत शासन को प्रतिस्थापित कर वहां उत्तरदायी सरकार गठित करने की संस्तुति संस्तुति की थी। अन्य विकल्पों में साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में सही नहीं है। अगला देखते हैं, लाला लाजपत राय घायल हुए थे तो इसी साइमन कमीशन के विरोध करने में लाठीचार्ज के दौरान इनको घायल सिर पर जो है वो बहुत चोट लगी थी और उस समय उन्होंने कहा था मेरे ऊपर किए गए लाठियों का एक एक प्रहार ब्रिटिश सरकार के ताबूत की आखिरी कील साबित होगी, जो कि यहाँ पर दिया गया है। आगे देखते हैं, पंजाब केसरी की उपाधि किसको दी गई थी? तो लाला लाजपत राय को। सी ऑप्शन यहाँ पर सही है। लाला लाजपत राय पंजाब के प्रमुख राजनीतिक नेता थे और इनका जो समय था 1865 से 1928, 1928 तक, जिन्होंने ब्रिटिश राज के विरुद्ध स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व किया था। उन्हें पंजाब केसरी की उपाधि दी गई थी। अगला देखते हैं, ए और आर दिया गया है और उसको देखना है कि व्याख्या सही है या नहीं है। पहला है 1928 में लाहौर में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में साइमन कमीशन का विरोध आयोजित किया गया, क्योंकि साइमन कमीशन में एक भी सदस्य जो थे वो शामिल नहीं थे। तो ए और आर दोनों सही है और उसकी व्याख्या भी यहाँ पर सही कर रहे हैं। साइमन कमीशन 3 फरवरी 1928 को लंदन, इंग्लैंड से बम्बई पहुंचा। इस कमीशन में सभी सदस्य अंग्रेज थे, इसलिए इसका देशव्यापी विरोध किया गया। लाहौर में लाला लाजपत राय ने साइमन कमीशन के विरोध के नेतृत्व किया था। इसी दौरान पुलिस की लाठी से घायल होने के कारण उनकी मृत्यु हो गई। इस प्रकार अभिकथन और कारण दोनों सही है और उसकी व्याख्या भी कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन, नेहरू रिपोर्ट तैयार की थी, तो यहाँ पर एम मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू ने की थी। साइमन कमीशन 1927 के प्रत्युत्तर में नेहरू रिपोर्ट 1928 तैयार की गई थी, जिसमें भारत के नए डोमिनियन संविधान का खाका था। इसे तैयार करने वाले सर्वदलीय समिति के अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे। जवाहरलाल नेहरू इनके सचिव थे। दो मुस्लिमों सहित नौ अन्य लोगों लोग थे समिति के सदस्य थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग की थी? तो औपनिवेशिक स्वराज की मांग करने वाले थे सर तेज बहादुर सप्रू और जयकर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और नया भी है क्वेश्चन, तो हम इसको याद रखेंगे। किसने सर्वप्रथम औपनिवेशिक स्वराज की मांग प्रस्तुत की थी? तो तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने। व्याख्या देखते हैं। मोतीलाल नेहरू ने 1926 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में भारत के लिए औपनिवेशिक राज्य यानी डोमिनियन स्टेट हेतु संविधान निर्माण के लिए एक प्रतिनिधित्व कॉन्फ्रेंस बुलाने की मांग की थी। तथापि प्रश्न में इसके साथ गोविंद बल्लभ पंत का नाम दिया गया है, जो इससे संबंधित नहीं है। अतः इस प्रश्न का जो विकल्प है सी होगा, क्योंकि तेज बहादुर सप्रू और जयकर नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली समिति जिसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, इसमें शामिल थे। इसमें भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग रखी गई थी। तो यहाँ पर जो है ये वाला सही नहीं होगा। अगर इनके साथ गोविंद बल्लभ बल्लभ पंत नहीं होते तो ये ऑप्शन सही हो जाता, लेकिन और भी लोग शामिल थे जैसे सर तेज बहादुर सप्रू और जयकर, तो ऑप्शन में सी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के काल के संदर्भ में नेहरू रिपोर्ट में निम्नलिखित में से किसकी किस किस की अनुशंसा की गई थी? तो भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता, अल्पसंख्यकों के लिए आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र, संविधान में भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों का प्रावधान। तो यहाँ पर जो है दूसरा और तीसरा यहाँ पर बिल्कुल सही है, ये ऑप्शन गलत है यहाँ पर, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नेहरू रिपोर्ट 1928 भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता के स्थान पर डोमिनियन स्टेट अधिराज्य का दर्जा की बात ही कही गई थी। इसमें सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचक मंडलों के स्थान पर अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्रों का प्रस्ताव था। साथ ही इसके तहत प्रस्तावित संविधान में भारतीयों के लिए भाषण देने, समाचार पत्र निकालने, सभाएँ करने, संगठन बनाने आदि की स्वतंत्रता के अधिकार सहित मौलिक अधिकारों का भी प्रावधान किया गया था। तो एक गलत है और दूसरा और तीसरा यहाँ पर सही है। अगला देखते हैं निम्न में से कौन वर्ष 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के गठन के से संबंधित थे? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस। ये ऑप्शन यहाँ पर सही है। 1928 में इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग का गठन जवाहरलाल नेहरू तथा सुभाष चंद्र बोस ने मिलकर किया था। इस लीग का उद्देश्य डोमिनियन स्टेट से आगे पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को मुखर करना था। इंडिपेंडेंस लीग ने ब्रिटिश राज के विरुद्ध प्रगतिशील शक्तियों को संगठित करने में महत्वपूर्ण कार्य किया। अगला क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नेहरू रिपोर्ट तो यहाँ पर हो जाएगा। नेहरू रिपोर्ट और मोतीलाल नेहरू और भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएँ। सी ऑप्शन यहाँ पर आएगा। की अध्यक्षता में एक कमेटी तैयार किए गए और इसका विषय जो था भारत में संवैधानिक व्यवस्था करना था। तो सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं। साइमन आयोग को नियुक्त करने वाले अनुदारपंथी राज्य सचिव लॉर्ड बिरकेनहेड के अनुसार भारतीय लोग संवैधानिक सुधार के लिए ठोस प्रस्ताव बनाने में असमर्थ हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय ऐसा संविधान बनाने में असमर्थ हैं जिनको सभी भारतीयों का व्यापक राजनीतिक समर्थन प्राप्त हो। इस चुनौती को भारतीयों द्वारा स्वीकार किया गया और एक योजना को अंतिम रूप देने के लिए फरवरी, मई और अगस्त 1928 में सर्वदलीय सम्मेलन आयोजित किए गए। मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति ने अगस्त 1928 में प्रस्तावित संविधान का प्रारूप तैयार किया गया। इसको मोतीलाल नेहरू के नाम पर नेहरू रिपोर्ट नाम के बाद से बाद में जाना गया। मोतीलाल नेहरू ही इस रिपोर्ट के लेखक थे। इसमें सांप्रदायिक आधार पर अलग निर्वाचन मंडल की मांग को अस्वीकार किया गया। इस रिपोर्ट में डोमिनियन स्टेट की मांग की व्याख्या की गई। इसके अतिरिक्त अन्य सिफारिश की की थी कि जैसे कि जैसे सब वयस्कों के लिए मताधिकार, महिलाओं के लिए समान अधिकार, यूनियन संगठन बनाने के स्वतंत्रता और धर्म का हर प्रकार से राज्य से पृथक्करण। अगला है, मुस्लिम लीग ने निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में एम ए जिन्ना।
एम ए जिन्ना ने अपना चौदह सूत्रीय प्रस्ताव रखा था। तो ये आंसर हो, जा, हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस में। उन अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ, जिसमें नेहरू जिन्ना ने नेहरू रिपोर्ट के विरोधाभास में चौदह सूत्रीय प्रस्ताव को रखा। नेहरू रिपोर्ट में संयुक्त रूप से चुनाव लड़ने की बात कही गई थी, जिसमें चुनाव क्षेत्र की मांग की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कांग्रेस दल की उग्र शाखा ने, जिसके एक प्रमुख नेता जवाहरलाल नेहरू थे, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की थी। वह लीग किसके विरोध में स्थापित थी? तो नेहरू रिपोर्ट के विरोध में। यहाँ पर व्याख्या देखते हैं। जवाहरलाल नेहरू ने जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में युवा और उग्रवादी राष्ट्रवादियों ने नेहरू रिपोर्ट पर आपत्ति रखी। ये पूर्ण स्वराज को तत्कालीन लक्ष्य के रूप में रखने की मांग कर रहे थे। फलतः जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के रूप में कांग्रेस के भीतर एक दबाव समूह का निर्माण किया। तो स्टूडेंट, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।